Hello my lovely kids, welcome back. I hope you all have revised the previous rhymes. आप सबने जितनी राइम पहले मैंने दी सब रिवाइज की हैं आप लोगों ने ना, उसको डेली रिवाइज करेंगे। फिर today we will start with a new rhyme और आज हम लोग एक नई राइम स्टार्ट करेंगे titled Ding Dong Bell. Now revise ding dong bell. जैसे Bell बजती, डोर Bell सुनी आप लोगों ने, Ding Dong, तो that is ding dong bell. Okay, now ding dong bell, pussy's in the well. Pussy's, pussy कौन है? पूसी एक कैट है। क्या है? कैट, ठीक है। इन the well, well क्या होता है? वेल किसे कहते हैं? कुएं को। वेल किसे कहते हैं? कुएं को। तो पूसीज इन the well यानी कि पूसी कहाँ चली गई है? वेल में। Who put her in, who put her in मतलब किसने, हु माने किसने, पुट रखा है उसको अंदर। Who put her इन, तो लिटिल टॉमी थिन, एक छोटा सा बेबी है जो कि कैसा है, बहुत दुबला प्यारा स्वीट सा, ठीक है। तो उसने little Tommy Thin, and his name is Tommy, उसका नाम क्या है? टॉमी। तो उसने उस कैट को वेल के अंदर रख दिया है। And who pulled her out मतलब who pulled, who माने कौन, पुल्ड मीन्स खींचना, हर आउट किसने उसको बाहर निकाला। तो little Johnny Stout, little Johnny, एक जॉनी नाम का भी एक बच्चा है और वो बहुत गोलू मोलू सा, सुंदर सुंदर सा, प्यारा प्यारा सा, क्यूटू क्यूटू सा है। तो उसने उस कैट को वेल से बाहर निकाल लिया, ठीक है। तो उसने अच्छा काम किया ना, कैट को बाहर निकाला, सेव की उसकी लाइफ, है ना। तो अगर कभी भी कोई भी प्रॉब्लम में होता है तो आपको उसकी हेल्प करनी चाहिए, उसकी मदद करनी चाहिए, ठीक है। ना start, one two three start. Ding dong bell, pussy's in the well, who put her in? Little Tommy Thin. Who pulled her out? Little Johnny Stout. Again, ding dong bell, pussy's in the well, who put her in? Little Tommy Thin. Who pulled her out? Little Johnny Stout. Now last time. Ding dong bell, pussy's in the well, who put her in? Little Tommy Thin. Who pulled her out? Little Johnny Stout. Now all of you enjoyed? सबने मज़ा आया सबको पढ़ने में? तो you have to revise it properly and learn it very properly. आपको ये क्या करना है, लर्न करनी, जितनी राइम्स मैम आपको दे रही हैं आपको सब रिवाइज करनी है डेली और मम्मा पापा को सुनाना है। और फिर जब आप स्कूल आओगे तो फिर हमको भी सुनाओगे, ठीक है। Okay, bye bye, see you again.